जय हिंद दोस्तों, इस video पे बात करेंगे हम लोग class 12th Hindi के अंतर्गत आपका 20 नंबर का एक सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक जो कि होने वाला है gadyansh aur padyansh. तो इस एक सिंगल video के माध्यम से आज हम लोग जानेंगे कि आपको कौन-कौन से gadyansh पढ़ने हैं, ठीक है ना। सभी मोस्ट इंपॉर्टेंट gadyansh आपको बताऊंगा चैप्टर वाइज कि कौन-कौन सा आपको किस चैप्टर से पढ़ना है, कि कौन सा ज़्यादा रिपीटेड है, सारे के सारे टॉपिक यहाँ पर जानेंगे हम लोग, ठीक है। इसके बाद हम लोग बात करेंगे यहाँ पर mahatvpurn padyansh की, जो कि ये भी आपका बोर्ड एग्जाम में पूरा 10 नंबर का आता है। तो ये video काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके लिए, पूरा अंत तक देखना है। 20 नंबर का ये video आपका होने वाला है, ठीक है। चलिए हम लोग जानते हैं यहाँ पर सबसे पहले mahatvpurn gadyansh और इनका solution आपको बताऊंगा कैसे सॉल्व करना है, ठीक है। तो पहचानने की ट्रिक वगैरह सारी चीज़ें यहाँ पर आपके सामने मैं बताने वाला हूँ। बस आपको क्या करना है, अंत तक बने रहना है और प्लीज़ video को लाइक कर देना है, ठीक है ना, क्योंकि इतनी मेहनत आपके लिए लगातार मैं कर रहा हूँ, आप लोग देखते होंगे लगातार आपके लिए हर एक टॉपिक पर मैं video प्रोवाइड कर रहा हूँ, जिससे कि अभी तक जो भी बच्चे तैयारी नहीं किए हैं हर एक टॉपिक उनका क्लियर हो जाए, और ये सब आपके लिए लगातार मैं देखिए कर रहा हूँ इतनी मेहनत। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला देख सकते हैं आपके सामने दिया गया है यहाँ पर, इसको हम लोग पढ़ते हैं, फिर इसको पहचान आप लोग बताइए कि कौन से यहाँ पर कहाँ से चैप्टर से लिया गया है। तो देखिए कह रहा है कि जन का प्रवाह अनंत होता है, सहस्त्रों वर्षों, सहस्त्रों का मतलब होता है हजारों, ठीक है ना। तो हजारों वर्षों से भूमि के साथ राष्ट्रीय जन ने तादात्म्य प्राप्त किया है। जब तक सूर्य की रश्मियां नित्य प्रातः काल को भुवन को, सूर्य की जो रश्मियां मतलब कि जो सूर्य की किरणें होती हैं, ठीक है ना, प्रातः काल की, प्रातःकाल भुवन को क्या करती है, अमृत से भर देती हैं, तब तक राष्ट्रीय जन का जीवन भी अमर है। इतिहास के अनेक उतार चढ़ाव पार करने के बाद भी राष्ट्र निवासी जन, आप तो पहचान गए होंगे, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, क्योंकि भैया यहाँ पर हम जान गए, क्योंकि आप बोलेंगे कि भैया यहाँ पर राष्ट्र का स्वरूप जो है चैप्टर से लिया गया है, इसमें बार बार ये शब्द आ रहा है, ठीक है। तो बस पहचान आप लोग गए तो अब क्या ही दिक्कत है, कर लेते हैं। चलिए इसको, अब ये कहाँ तक दिया गया तो इसको आपको देखिए क्वेश्चन बैंक या अपनी बुक में आप लोग टिक कर सकते हैं, बाकी आपको तो मैं करा ही रहा हूं तो टिक करने की क्या ही जरूरत है, काफ़ी ज़्यादा रिपीटेड है ये। तो यहाँ से आपका दिया गया अनेक घाटों का निर्माण करना होता है, ये आपका पहला मोस्ट इंपॉर्टेंट gadyansh है। चलिए इसको सॉल्व करते हैं, क्वेश्चन कैसे बनेंगे इसके आपके बोर्ड एग्जाम में। जैसे पहला क्वेश्चन आपका बन सकता है, अब यहां पर बता दूं 10 नंबर का आएगा, जिसमें अगर आप चाहें तो आप पहचान भी नहीं पाएंगे, बिना पहचाने आप लोग इसमें 8 नंबर पक्के कर लेंगे। कैसे करेंगे देखिए, आपको पता है 10 नंबर का अगर आएगा तो 2 नंबर सिर्फ आपको संदर्भ के मिलते हैं, और अगर आप पहचान नहीं पाएंगे तो संदर्भ ज़्यादा से ज़्यादा होगा कि आपका गलत हो जाएगा। लेकिन वो भी तो मैं बता रहा हूं कि पहचानने का ट्रिक है कि अगर राष्ट्र का स्वरूप चैप्टर से आएगा तो आपको राष्ट्र शब्द लगभग मिलेगा ही मिलेगा, चाहे कोई भी आपका आ जाए, ठीक है। तो चलिए क्वेश्चन देखते हैं। पहला क्वेश्चन आपके सामने है कि जन का प्रवाह कैसा होता है, तो बस आंसर हो जाएगा जन का प्रवाह अनंत होता है, बस इतना बता देना है।
इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पर है कि सूर्य की रश्मियाँ रश्मियों का क्या प्रभाव पड़ता है। तो सूर्य की रश्मियाँ क्या बोल रहा है यहाँ पर देखिए कि सूर्य की रश्मियाँ नित्य प्रातः काल को भुवन को जो है अमृत से भर देती है। तो बस आंसर दे देंगे हम लोग यहाँ पर, क्या लिखेंगे कि सूर्य की रश्मियों के प्रभाव से राष्ट्रीय जन का जीवन भी अमर होता है। ठीक है, तो यहाँ पर इसी में आंसर है कि जब तब तक राष्ट्रीय जन का जीवन अमर हो जाता है या अमर है, ठीक है ना, जब तक सूर्य की रश्मियां प्रातःकाल भुवन को भर देती हैं, है ना। तो इसका आंसर यहां से आपको इतना बना देना है। इसके बाद यहां पर देखिए अगला क्वेश्चन, तीसरा क्वेश्चन कह रहा है कि घाटों का निर्माण का आशय स्पष्ट कीजिए। तो घाटों का निर्माण इसमें अगर देखेंगे लास्ट में, यहां पर ध्यान समझिएगा, इसमें कह रहा है कि उत्थान के अनेक घाटों का निर्माण करना होता है, यानी कि जिसमें कर्म और श्रम के द्वारा सततवाही जीवन का मतलब है कि जो मनुष्य लगातार, मतलब हमारे देखिए आप लोग देखते होंगे पीढ़ी दर पीढ़ी जो है चलती चली आ रही है। अब लगातार एक परंपरा अगर पहली पीढ़ी से चल गई है तो वो लगातार चलती हुई चली आ रही है, उसको बोलेंगे सततवाही जीवन, है ना। तो बस घाटों का निर्माण यही हो जाएगा कि लिखेंगे कि घाटों के निर्माण का आशय है कि मनुष्य अपने कर्म और श्रम के द्वारा विकास के लिए पद चिन्ह छोड़ना है, तो ये हो जाएगा। इसके बाद चौथा क्वेश्चन जो कि मैंने बताया कि अगर पहचान पाएंगे तभी इसको सही कर पाएंगे। जैसे कह रहा है कि गद्यांश का शीर्षक एवं लेखक का नाम बताइए, तो यहाँ पर पूछेगा प्रस्तुत गद्यांश का sandarbh लिखिए, या इस प्रकार से क्वेश्चन आ सकता है। तो लिखेंगे हम लोग कि प्रस्तुत गद्यांश के पाठ का शीर्षक राष्ट्र का स्वरूप है और इसके लेखक वासुदेव शरण अग्रवाल हैं। बस इतना आपको बताना है, इससे ज्यादा कुछ भी नहीं करना, ठीक है। तो चार क्वेश्चन यहाँ से आपके सॉल्व हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन देखिए, रेखांकित अंश की व्याख्या। तो अब इसमें अंडरलाइन देखिए कहां से कहां तक है। यहां पर दिया गया है जन का प्रवाह अनंत होता है, सहस्र वर्षों से भूमि के साथ राष्ट्रीय जन ने तादात्म्य प्राप्त किया है। जब तक सूर्य की रश्मियां नित्य प्रातः काल को भुवन से अमृत से भर देती हैं, बस इतना ही तो है ना, ग्रीन ग्रीन जो दिख रहा है। तो चलिए इसका व्याख्या करते हैं। हम लोग लिखेंगे कि प्रत्येक राष्ट्र का इतिहास निरंतर बदलता रहता है, लगातार बदलता रहता है, ठीक है ना, तथा उसमें अनेक उतार चढ़ाव आते हैं, किंतु राष्ट्र के निवासियों की श्रृंखला निरंतर चलती रहती है और मनुष्य पीढ़ी दर पीढ़ी अपने राष्ट्र के साथ जुड़ा रहता है। इसी कारण हजारों वर्षों, सहस्र वर्षों आया ना एक वर्ड, बस हजारों वर्षों से मनुष्य अपनी सब भूमि के साथ तादात्म्य बनाए हुए हैं। इतना आप कर देंगे तो ये आपका पूरा दस नंबर जो कि मैंने बता दिया, दस नंबर यहां से आपका पूरा क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो इतना तो आप कर लेंगे। इसके बाद देखिए अगला आपके पास यहां पर क्या दिया गया है, देखिए दूसरा नंबर, यहां पर दूसरा गद्यांश आपके सामने है। नए शब्द, नए मुहावरे एवं नई रीतियों के प्रयोगों से युक्त भाषा को व्यवहारिकता प्रदान करना ही भाषा में आधुनिकता लाना है। बस पहचान लिया आप लोग भाषा आधुनिकता जो चैप्टर है ना, तो दूसरे शब्दों में केवल आधुनिक युगीन विचारधाराओं के अनुरूप नए शब्दों के गढ़ने मात्र से ही भाषा का विकास नहीं होता, वरन नए नए परिभाषित शब्दों एवं नूतन शैली प्रणालियों को व्यवहार में लाना ही भाषा में आधुनिकता प्रदान करता है। ये देखिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। अगर आपका शुरुआत में ही आएगा तो अथवा में इसके आने के जो दूसरा वाला मैंने बताया काफ़ी ज़्यादा इसके चांसेस हैं आपके दूसरे नंबर पर ये आ सकता है बोर्ड एग्जाम में, क्योंकि कई बार ये रिपीट हुआ है। आपको मैं स्पष्ट यहाँ पर बता रहा हूँ, ऐसे जो गद्यांश है बोर्ड एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट आपके लिए होते हैं, ठीक है ना। तो इनको जरूर से जरूर आपको कर लेना है, एक भी गद्यांश आपको नहीं छोड़ना। इसके बाद अगला देखिए यहाँ पर आपके सामने आता है, यहाँ पर नंबर फर्स्ट में आपको यहाँ पर देखिए इसमें गद्यांश में करना है एक और मातृभूमि पर निवास करने वाले, जितने बता रहा हूँ इससे बाहर नहीं आएगा, आपको इतना करना पड़ेगा। मातृभूमि पर निवास करने वाले मनुष्य राष्ट्र का दूसरा अंग है, पृथ्वी हो और मनुष्य ना हो, ठीक है। तो इसको पढ़ लीजिए आप लोग और इसका सोल्यूशन हम लोग करते हैं, क्योंकि ये आपको पहचान भी आप लोग गए होंगे कहाँ से लिया गया है। यहाँ पर भी राष्ट्र शब्द आपका देखिए आया है, ठीक है ना। तो बस पहचान के राष्ट्र का स्वरूप से है और काफ़ी इंपॉर्टेंट ये भी राष्ट्र के स्वरूप चैप्टर से आने के काफ़ी ज़्यादा चांसेस है इस बार, ठीक है ना। तो उस पाठ को जरूर पढ़ लेना। इससे देखिए पहला क्वेश्चन आपका बनता है कि पाठ का शीर्षक और लेखक का नाम लिखिए। तो इस पाठ का शीर्षक क्या है, राष्ट्र का स्वरूप है, लेखक का नाम क्या है, तो यहाँ पर वासुदेव शरण अग्रवाल है। बस ऐसे करके आप इसको लिख देंगे, है ना। इसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन, राष्ट्र की कल्पना कब असंभव है। तो यहाँ पर कह रहा है कि पृथ्वी हो और मनुष्य ना हो तो राष्ट्र की कल्पना असंभव है। तो बस यहाँ पर आंसर हो जाएगा कि पृथ्वी, यदि पृथ्वी हो और मनुष्य ना हो तो राष्ट्र की कल्पना असंभव है। अगला क्वेश्चन, पृथ्वी और जन दोनों मिलकर क्या करते हैं, तो पृथ्वी और जन दोनों मिलकर यहाँ पर कह रहा है कि दोनों मिलकर सम्मिलन से राष्ट्र का स्वरूप बनाते हैं, संपादित करते हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा कि पृथ्वी और मनुष्य, ठीक है, दोनों के कारण ही मिलकर क्या होता है, राष्ट्र का स्वरूप का निर्माण होता है। पृथ्वी कब मातृभूमि की संज्ञा प्राप्त करती है, तो पृथ्वी मनुष्य के कारण यानी कि जन के कारण मातृभूमि की संज्ञा प्राप्त करती है। इसी में आंसर है, ठीक है। यहाँ पर देखिए इसमें हम लोग देखेंगे तो ये देखिए जन के कारण ही पृथ्वी मातृभूमि की संज्ञा प्राप्त करती है, ये इसका आंसर हो जाएगा। इसके बाद नंबर फाइव आपके पास है, रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए। अंडरलाइन की व्याख्या करनी, यहाँ पर अंडरलाइन कौन कौन सा देखिए, तो लास्ट की दो लाइन यहाँ पर जन के कारण पृथ्वी मन, मातृभूमि की संज्ञा प्राप्त करती है, पृथ्वी माता है और जन सच्चे अर्थों में पृथ्वी पुत्र हैं। इसका आपको क्या करना है, व्याख्या। तो लिखेंगे जिस प्रकार मतलब पृथ्वी माता है और, और जन जो है सच्चे अर्थों में पृथ्वी के पुत्र हैं, तो इसको हम लोग कैसे बनाएंगे, देखिए लिखेंगे कि जिस प्रकार माता हमें जन्म देती है, पालन पोषण करती है, उसी प्रकार पृथ्वी हमें अन्न देती है, इसकी धूल में हम खेलकर बड़े होते हैं, इसकी हवा में हम सांस लेते हैं, पृथ्वी भी एक माता के ही समान है और मनुष्य सच्चे अर्थों में पृथ्वी के पुत्र हैं। ये इसका सोल्यूशन है, इस प्रकार से आपको इसको सॉल्व कर देना पूरा, ठीक है ना। तो इसको आप लोग समझ गए होंगे। चलिए इसके बाद आपका अगला जो गद्यांश आपको पढ़ना है वो है आपका अशोक का वृक्ष जितना भी मनोहर हो, जितना भी रहस्यमय हो, जितना भी अलंकारमय हो, परंतु वह उस विशाल सामंत सभ्यता की परिष्कृत रुचि का ही प्रतीक है जो साधारण प्रजा के परिश्रमों पर पली थी और उसके रक्त को रक्त के संसार कणों को खाकर बड़ी हुई और लाखों करोड़ों की अपेक्षा से जो समृद्ध हुई। इतना आप कर लेंगे, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये। जो अशोक का फूल जो आपका चैप्टर है वही से लिया गया। आप लोग इसमें ऐसा वर्ड भी आया, आप इसको पहचान भी गए होंगे। और ये आपका हजारी प्रसाद द्विवेदी जी का है, ठीक है ना, तो पहचान लीजिएगा। तो यहाँ से आपका ये फर्स्ट हो गया और ये सेकंड, दो इसके मैंने आपको बता दिए और दो आपको मैंने यहाँ पर बता दिए, एक आपका जन का प्रवाह अनंत वाला और एक मैंने आपको बताया नए शब्द नए मुहावरे यानी कि भाषा आधुनिकता चैप्टर से। तो ये चार आपको मैंने बता दिए क्या महत्वपूर्ण जो कि आपके हैं गद्यांश, ठीक है, इनको जरूर कर लेना है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और पहचानने का ट्रिक यही होता है कि इनके बीच में आप देखिए, पूरा पढ़िए पहले अच्छे तरीके से और फिर आपको देखना है कि इनके बीच में कौन कौन से वर्ड आ रहे हैं, क्या चैप्टर से मैच कर रहे हैं कि नहीं, यही पहचानने का सबसे बेस्ट ट्रिक होता है, ठीक है ना। चलिए इसके बाद अब आपको बात करते हैं यहाँ पर आपके सामने padyansh की। padyansh में कौन कौन से आपके लिए इंपॉर्टेंट है, कौन कौन से आपको तैयार करने हैं, चलिए जानते हैं। जो कि मैं आपको यहाँ पर जो भी चीज़ें बताऊंगा सब एकदम बिल्कुल एकदम रियल और जेन्युइन होगी, ठीक है। तो देखिए आपके सामने दिया गया यहाँ पर, मेरे प्यारे नौ जलज से कंज से नेत्र वाले, जाके आए न मधुबन से और न भेजा संदेशा, मैं रो रो के प्रिय विरह में बावली सी हो गई हूँ, हो रही हूँ, जाके मेरी सब दुख कथा श्याम को तो सुना दे। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखिएगा। पवन दूती का चैप्टर से है, ठीक है ना। यहाँ पर जो राधिका जी हैं वो अपनी आ, मन की व्यथा को सुना रही है किसको, तो पवन यानी वायु को, और उनसे संदेशा भिजवा रही हैं कृष्ण जी को, ठीक है ना। तो चलिए इसको सॉल्व करते हैं, कैसे इसके क्वेश्चन आखिरकार बनेंगे बोर्ड एग्जाम में, ये सबसे इंपॉर्टेंट है आपके लिए, ठीक है। चलिए तो देखिएगा यहाँ पर पहला क्वेश्चन आपके सामने है कि राधा किसके द्वारा कृष्ण को संदेशा भिजवाती हैं। तो भैया यहाँ पर आपको मैंने बता दिया कि पवन को दूतिका बनाकर यानी कि दूत बनाकर पवन के द्वारा जो है संदेशा राधिका भिजवा रही हैं। तो लिखेंगे हम लोग कि राधा पवन को दूतिका बनाकर उसके द्वारा कृष्ण को संदेशा भिजवाती हैं, बस इसका यही आंसर है। इसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन, कृष्ण का सौंदर्य कैसा है, उल्लेख कीजिए। तो यहां पर देखेंगे कह रहा है, इसमें बताया गया है कि मेरे प्यारे नौ जलज से कंज से नेत्र वाले, यानी कि जो भगवान श्री कृष्ण वो कैसे होंगे, नौ जलज से कंज से नेत्र वाले, यानी कि वो नवीन मेघ जैसी शोभा वाले और कमल जैसे, कंज से नेत्र वाले मतलब कमल जैसे नेत्रों वाले होंगे। तो ये आपका हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, राधा की मनोदशा का वर्णन कीजिए। तो राधा की मनोदशा कैसी थी, जो पवन से वो कह रही थी ना कि मेरी ये सब दुख व्यथा जो है श्याम को तू सुना दे, तो उनकी जो मनोदशा थी वो बहुत ज़्यादा मतलब दुखी थी, है ना। तो लिखेंगे राधा पवन से कहती हैं कि मैं श्री कृष्ण के वियोग में रो रो कर पागल हो गई हूँ और मेरी से यह विरह की दशा को तू उन्हें जाकर सुना दे, ठीक है। इतना आपको आंसर इसका बना के लिख देना है। इसके बाद देखिए यहाँ पर अगला क्वेश्चन इससे बनेगा, उपर्युक्त padyansh का शीर्षक, यानी कि जो sandarbh likhane के लिए आता है, sandarbh kaise लिखेंगे ये काफी इंपॉर्टेंट है। तो जब पहचान जाएंगे चैप्टर का नाम, लेखक का नाम, तभी आप इसको कर पाएंगे। तो देखिए यहाँ पर बताया गया प्रस्तुत padyansh का शीर्षक पवन दूतिका है और इसके जो रचनाकार हैं या कवि हैं वो अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध हैं। इतना आपको इसका लिख देना है। इसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन नंबर फाइव है, रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए। अंडरलाइन पोर्शन यहाँ पर देखिए कौन सा दिया गया है, तो ऊपर की दो लाइन आपकी रेखांकित अंश है। जैसे मेरे प्यारे नौ जल से कंज से नेत्र वाले जाके आए न मधुबन से न भेजा संदेश, मतलब जब से आ, मेरे प्यारे जो कृष्ण हैं वो गए हैं मधुबन, तब से मतलब कि कोई भी संदेशा नहीं भेजा है और ना ही वापस लौट कर आए हैं। तो इसकी व्याख्या कैसे करेंगे, देखिए लिखेंगे हम लोग यहाँ पर कि राधा पवन से कहती है कि भगवान श्री कृष्ण मथुरा जाकर वापस नहीं आए और ना ही वहाँ से कोई भी संदेशा उन्होंने कोई भी मतलब मैसेज भी नहीं भेजा, ठीक है ना। इतना आपको इसका कर देना है। इसके बाद दूसरा आपके पास मोस्ट इंपॉर्टेंट जो padyansh है वो होने वाला है, यहाँ पर देख सकते हैं, कहते आते थे अभी यही नरदेही, माता न कुमाता पुत्र को पुत्र भले ही, अब कहे सभी यह हाय विरुद्ध विधाता, है पुत्र पुत्र ही रहे कुमाता माता, बस मैंने इसका बाह्य गात्र ही देखा, दृढ़ हृदय न देखा मृदुल गात्र ही देखा। चलिए पहचान लीजिए इसको, देखिए कहाँ से है, तो कैकेयी अनुताप, जो कि मैथिली शरण गुप्त जी का एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर है, ठीक है। तो यहाँ पर कैकेयी जो है स्वयं को धिक्कार रही हैं कि अभी तक तो लोग यही कहते आए हैं कि माता को माता नहीं हो सकती, पुत्र भले को पुत्र हो जाए। अब सब लोग यही कहेंगे कि विरुद्ध विधाता, मतलब कि अब सभी इसके विरुद्ध बोलेंगे। क्या बोलेंगे कि पुत्र तो पुत्र ही रहा, लेकिन माता जो है कुमाता हो गई। और बस मैंने इसका बाह्य गात्र ही देखा, मैंने ये, मतलब कि राम जी को बोल रही हैं कि मैंने इसका बाहरी जो है स्वरूप ही देखा, दृढ़ हृदय ना देखा, मतलब कि अंदर का जो हृदय है वो नहीं देखा, मृदुल गात्र ही देखा। तो ये आपको पहचान लेना, इसके क्वेश्चन कैसे बनेंगे मैंने बता दिया कि पहचान गए तो दो नंबर वो फिक्स हो गया, बाकी क्वेश्चन यहाँ पर इसी में आंसर आपको मिल जाएंगे। इसके बाद आपको अगला एक तैयार करना है, यहाँ पर गिर रहे थे घुंघराले बाल अंश अवलंबित मुख के पास, नील घन सावक से सुकुमार सुधा भरने को विधु के पास, और मुख पर वह मृद मुस्कान रक्त किसलय पर ले विश्राम अरुण की एक किरण अलमान। जयशंकर प्रसाद जी का जो श्रद्धा मनु चैप्टर है वहीं से प्यारे बच्चों ये लिया गया है। आप लोग समझ सकते हैं यहाँ पर घिर रहे थे घुंघराले बाल यानी कि श्रद्धा और जो मनु है ना उन्हीं के बीच में यहाँ पर जो है उनकी सुंदरता का कुल मिलाकर इसमें वर्णन किया गया है। तो आप इसको कर लीजिएगा, पहचान गए। बाकी का दो नंबर जो कि लगभग मिलना मुश्किल होता है, पहचान में ही मिलते हैं, वो चीज़ मैंने आपको बता दिया, आप पहचान लेंगे, है ना। और बाकी का जो चा, चार क्वेश्चन रहेंगे आठ नंबर के, वो इन्हीं से आएंगे। जैसे कि आपको मैंने बताया कि जो पहला वाला अभी सॉल्व कराया, तो एक क्वेश्चन पहचानने का नहीं, sandarbh likhane का मिलता है, बाकी के जो चार क्वेश्चन होंगे वो इसी में आंसर मिल जाते हैं। तो वो आपके बाकी कर लेंगे, क्वेश्चन के हिसाब से जैसे पूछे वैसे ही आपको अर्थ समझ कर इसको कर देना, ठीक है। इसके बाद आपका यहां पर देखिए नेक्स्ट आपका कौन सा देखिए आता है, तो अगला यहां पर आपके सामने यहां पर देख सकते हैं इसका दिया गया है padyansh एक और जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट ये भी है, नील परिधान बीच सुकुमार, खुल रहा मृदुल अधखुला अंग खिला हो ज्यों बिजली का फूल मेघवन बीच गुलाबी रंग। काफी इंपॉर्टेंट है ये, इसको आपको अगर पहचान गए तो समझ लीजिएगा फिर आपका यहाँ से दस नंबर फिक्स है।
जितने बता रहा हूं सभी को तैयार करके जाना है, एक भी गद्यांश और padyansh बिल्कुल छोड़ना नहीं है, ठीक है ना। चलिए इसके क्वेश्चन आप पहचान लीजिए, नीलघन नील परिधान बीच सुकुमार, मतलब ये भी श्रद्धा मनु चैप्टर से है। तो अगर sandarbh likhane के लिए आएगा, मतलब क्वेश्चन पूछेगा कि पाठ का शीर्षक और कवि का नाम या sandarbh लिखिए, तो आप क्या लिखेंगे कि प्रस्तुत पाठ का शीर्षक श्रद्धा मनु है और यहाँ पर इसके जो रचयिता हैं, कवि हैं, वो है जयशंकर प्रसाद जी, ठीक है ना। तो ये दो नंबर जो इसका पहचानने का होता है वो आपका फिक्स हो जाएगा इस प्रकार से। इसके बाद अगला क्वेश्चन, बिजली के फूल से क्या तात्पर्य है। यहाँ पर कह रहा है ना कि खिला हो जो बिजली का फूल, इसका क्या तात्पर्य, तो लिखेंगे हम लोग बिजली के फूल से तात्पर्य श्रद्धा का आकर्षक और गौर वर्ण युक्त सुंदर शरीर से, क्योंकि इसमें बताया गया है कि नील परिधान बीच सुकुमार, मतलब जैसे कि परिधान मतलब होता है वस्त्र, ठीक है ना। तो मतलब नील परिधान मतलब कि जो नीले नीले जो वस्त्र हैं, या कह सकते हैं कि मतलब जो कह सकते हैं जो यहाँ पर नीले बादलों के समान दिखाई दे रहे हैं, जो मतलब जो श्रद्धा जो है वस्त्र पहने हैं वो क्या कैसे दिखाई दे रहे हैं, तो जैसे नीले बादल जो आसमान में होते हैं वैसे जो है दिखाई दे रहे हैं। और उनके बीच जो सुकुमार है, मतलब कि उनका जो सुंदर शरीर के जो कोमल अंग है, सुकुमार का मतलब वो जब कहीं कहीं बीच से खुलकर दिखाई दे रहे हैं, मतलब अधखुला अंग का मतलब है, तो वहां से कैसे ऐसा प्रतीत हो रहा है जैसे कि बादलों के बीच से बिजली जो है चमक रही हो। तो इसका अर्थ कैसे लिखेंगे, मतलब इसका आंसर तो लिखेंगे बिजली के फूल से तात्पर्य श्रद्धा का आकर्षक और गौर वर्ण युक्त सुंदर शरीर से है, ठीक है ना। ऐसा करके आपको इसका बना देना है। अगला क्वेश्चन, रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए। अंडरलाइन देखिए यहाँ पर कौन सा है, तो लास्ट की लाइन यहाँ पर है मेघ बन बीच गुलाबी रंग। तो मैंने आपको कई बार बताया कि अगर आपको एक लाइन की व्याख्या करनी है तो ऊपर की आपको चारों लाइन का सहारा लेना पड़ेगा। कैसे, यानी कि अगर आप चारों लाइन को अच्छे से समझ लेंगे तभी इसकी व्याख्या आप अच्छे से कर पाएंगे। जैसे यहाँ पर आपके सामने है इसकी व्याख्या कि प्रस्तुत पंक्ति में श्रद्धा अपने शरीर पर पीले रंग का मेष चर्म धारण किए हुए है, उनकी वेशभूषा में से कहीं-कहीं उसके कोमल अंग दिखाई दे रहे हैं। उन्हें देखकर ऐसा प्रतीत हो रहा है, ऐसा लग रहा है मानो नीले बादलों के वन में गुलाबी रंग का सुंदर बिजली का फूल खिला हो। इतना कर देना है। बाकी के दो क्वेश्चन आपके यहीं से बनेंगे तो उनको आप आंसर दे देंगे। और जितने मैंने गद्यांश padyansh जो भी चीज़ें अभी तक मैंने आपको इन सभी को बताया है, सारे के सारे आपको बिल्कुल आज ही तैयार कर लेना है, क्योंकि अब आपके पास बिल्कुल टाइम नहीं है, ठीक है। इतना अगर आप कर लेते हैं प्यारे बच्चों तो जो ये 18 मिनट की जो ये video है इसमें आप आराम से 20 नंबर फोड़ कर आएंगे, ये मेरी गारंटी है, ठीक है ना। तो video पसंद आए लाइक कर देना है, चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब जरूर कर लेना है, ताकि आने वाली और जो टॉपिक हैं या अदर सब्जेक्ट की video आपसे मिस ना हो। मैं लगातार ऐसे टॉपिक वाइज video आपको प्रोवाइड करा रहा हूं। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।